हेलो फ्रेंड्स, हम देख रहे थे b pharmacy 4th semester का pharmacognosy फर्स्ट और इसकी यूनिट फर्स्ट चल रही थी और इसमें हम जो अपना पहला टॉपिक Cover कर चुके थे जिसमें हमने इसका इंट्रोडक्शन जाना था, हिस्ट्री जानी थी, स्कोप जाने थे, बाकी डेवलपमेंट, ये चारों टॉपिक देखे थे। वो अगर आपने नहीं देखी हो तो जाके देख सकते हैं। आज हम समझेंगे अपना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूनिट फर्स्ट का, वो हमारा होगा सोर्सेस ऑफ ड्रग। और ये मतलब टॉपिक कहीं के लिए भी मतलब इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि हमको जो भी हम ड्रग दवा बना रहे हैं वो हमें कहाँ से मिल रहा है, उसका सोर्स ऑफ मटेरियल क्या है, वो आखिर बनी तो बनी कैसे। जैसे आप कोई भी टैबलेट अगर आप खा रहे होंगे कभी भी, तो आपने वो टैबलेट के बारे में सोचा कि ये टैबलेट आखिर आई कहाँ से, इसका कच्चा माल क्या था, रॉ मटेरियल कहाँ था, कहाँ से ये बन के आ रही है। तो इन सब चीज़ों को जो हम सोर्स ऑफ ड्रग के अंदर स्टडी करते हैं। अब हमने ये Pharmacology में भी स्टडी किया था सोर्स ऑफ ड्रग क्या होते हैं, कैसे होते हैं। अब बात की जाए वहाँ पर हमने सभी तरह से देखे थे क्या क्या होते हैं मतलब उसके सोर्सेज। लेकिन कॉग्नोसी में बात की जाए तो ये सोर्स ऑफ ड्रग जो भी हमारे होंगे ये हमारे सिर्फ नेचुरल सोर्स के द्वारा होंगे। नेचुरल क्यों? क्योंकि कॉग्नोसी में हमने क्या पढ़ा था, इसमें हम क्रूड ड्रग के बारे में स्टडी करते हैं। क्रूड ड्रग हमारे कौन से होते हैं, जो हमें किसी भी नेचुरल सोर्स के द्वारा मिलते हैं। और नेचुरल सोर्स हमारे क्या हो सकते हैं, हमें प्लांट हो सकता है, एनिमल हो सकता है, मिनरल्स हो सकते हैं, बाकी मैरिन सोर्स, Tissue culture. तो इन पांच के बारे में हम यहाँ स्टडी करेंगे। चार हमारे यहाँ Syllabus में दिए थे, मिनरल वाला मैंने यहाँ पे और ऐड किया एक। बाकी बात करें यहाँ पे Tissue culture, तो ये मतलब वैसे हमारा कोई प्रॉपर सोर्स नहीं है, लेकिन इसका बहुत बड़ा रोल होता है हमारे ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग में, इसीलिए जो है इसको भी यहाँ पे सोर्स ऑफ ड्रग में रखा गया है। ठीक है फ्रेंड, चलिए एक एक करके हम सभी को समझ लेते हैं। बाकी बात करें प्लांट सोर्स की, तो ये हमारा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक सोर्स है और बोल सकते हैं कि सबसे ज़्यादा पुराना भी है, क्योंकि पहले ज़माने में जब एंशिएंट एरा चलता था तब क्या होता था, कोई भी लोग वगैरह होते थे खाने की तलाश में जंगलों में जाते थे और जंगलों में क्या थे, सिर्फ पेड़ पौधे पत्तियां यही सब थे, तो वो उनको खाते थे। अब उसके द्वारा जो भी उन्हें मतलब रिस्पॉन्स मिलता था, ठीक होते थे या बीमार होते थे या कोई बीमारी ठीक हो जाती थी, उसी के द्वारा वो उस प्लांट को क्या करते थे, बताते कि हाँ इस प्लांट के ये यूज़ है, इस प्लांट के ये यूज़ है और हम इसको एज अ दवाई यूज़ कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो इसी तरह हमारी दवाइयों की खोज हुई थी और प्लांट का आज भी सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ब्रॉड लेवल में इसका यूज़ होता है। और Plants की अलग अलग फैमिलीज होती हैं, तो उन फैमिली के बेस पे हम उसको बता सकते हैं। जैसे एग्जांपल समझो लेविटाइज फैमिली होती है, तो इसके अंदर हमारे तुलसी आती है, पुदीना आती है, और एक हमारे होगा रूटेसी फैमिली, इसमें के अंदर हमारे लेमन आते हैं यानी कि नींबू वगैरह। तो ऐसे बहुत सारी फैमिलीज होती हैं, बस हम एक दो एग्जाम्पल के लिए देख लेते हैं। बाकी बस आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि सोर्स ऑफ ड्रग हमारे हैं क्या और ये पांचों के अंदर हम क्या क्या स्टडी कर रहे हैं। ठीक है, अब बात करें Plants की, तो Plants का हर एक पार्ट हमारी दवाई की तरह यूज हो सकता है। अब Plants के जनरली देखें तो क्या पार्ट्स होते हैं, हमारी लीव्स होती हैं, प्लांट की पत्तियां, स्टेम यानी कि उसका तना होता है, फ्लावर्स होते हैं, फ्रूट होते हैं, रूट्स होती हैं, मतलब बहुत सारे, मतलब ऑलमोस्ट देखा जाए तो प्लांट का हर पार्ट हमारी एज अ मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। तो हम उन्हीं के बारे में थोड़ा थोड़ा देखते हैं यहाँ पे क्या कैसे है। तो अगर हम लीव्स की बात करें, पत्तियों की, तो प्लांट क्या करते हैं, प्लांट की पत्तियां भी हमारी as a source of drug काम करती हैं। जैसे अगर हम देखें तंबाकू की पत्तियां होती हैं तो वो हमारी क्या करती हैं, निकोटिन बनाने में काम करती हैं। डिजिलेटाइस की जो पत्तियां होती हैं, लीव्स, वो हमारी क्या करते हैं, डिजिटॉक्सिन, डिजिटॉक्सिन ये बनाने में काम करती हैं। और ये हमारे क्या होते हैं, कार्डिक ग्लाइकोसाइड्स होते हैं। फ्लावर्स की बात करें तो जैसे प्लांट का फ्लावर है तो ये भी हमारे सोर्स ऑफ ड्रग की तरह काम करते हैं। जैसे अगर हम जनरल एग्जांपल देखें, रोज होता है हमारा, यानी कि गुलाब, उससे हमारा क्या बनता है, रोज वाटर बनता है। और रोज वाटर हमारा एज अ टॉनिक काम करता है। आपने देखा हो ना, आंखों पे, मुंह वगैरह पे लगा लेते हैं उसको तो थोड़ा त्वचा निखार आ जाती है, ऐसी चीज़ें। फ्रूट्स हमारे हो गए, तो एक सेन्ना पॉड हमारा फ्रूट्स होता है, ये क्या करता है, आंथ्रासीन मतलब इससे मिलता है हमको, और ये हमारा क्या करता है, परजेटिव और लैक्सेटिव की तरह काम करता है। परजेटिव लैक्सेटिव क्या होती हैं, जैसे मान लो किसी को कॉन्स्टिपेशन वगैरह हो गए तो उस केस में हम इसका यूज़ करते हैं। बात करें सीड्स, यानी कि कुछ हमारे बीज वगैरह होते हैं, उनका भी हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। जैसे हमारा एक बोमिका सीड्स है, वो क्या करता है, स्ट्राइचिन की तरह काम करता है, यानी कि एक सी एन एस स्टिमुलेटर होता है, यानी कि ये हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। बात करें रूट्स की, यानी कि उसकी जड़ों की, ये भी हमारी बहुत ज़्यादा यूज़ करती हैं जहाँ पे, और ये हमारे हाइपरटेंशन ड्रग में जैसे एग्जांपल यहाँ पे लिखा है, जिससे हमें ये रेजरपाइन मिलता है, और रेजरपाइन हमारा एक ऐसा सब्सटेंस है जो हमारा क्या करता है, हाइपरटेंशन, यानी कि जब ज़्यादा ब्लड प्रेशर होता है, ज़्यादा टेंशन होती है, ज़्यादा ब्लड प्रेशर हो जाता है, उस केस में ये हमारा हेल्प करता है। बात करें स्टेम की, तो यहाँ पर ये हमारा फॉर्म हो रहा है इससे ट्यूबोक्यूरेरिन, और ये हमारा क्या करता है, स्केलेटन मसल रिलैक्सेंट की तरह काम करता है, जब भी किसी को मतलब एनेस्थेसिया वगैरह होती है तब, तो जनरल एनेस्थीसिया की तरह मतलब ये काम करता है। तो ये हमारे जनरल थे, आप यहाँ से नोट्स वगैरह बना सकते हैं। बाकी नोट्स वगैरह आपको website पे मिल जाएंगे, carewell pharma डॉट इन, वहाँ पे आप जाकर विजिट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। बात करते हैं हम दूसरे सोर्स की, एनिमल सोर्स की। तो बात करें यहाँ पे प्लांट सोर्स, हमारा थोड़ा सा हमने ज़्यादा में लिखा हुआ है इतने साथ, क्योंकि प्लांट सोर्स हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम पढ़ क्या रहे हैं pharmacognosy, और उसमें मोस्टली केस में क्या हो रहा है कि प्लांट सोर्स के द्वारा ही हमारी मेडिसिन बनेंगी और उन्हीं के द्वारा हम सारा कुछ पढ़ेंगे। और दूसरा हमारा होता है साइटोकेमिस्ट्री, तो उसमें भी क्या हो रहा था, प्लांट के द्वारा ही तो हम कोई केमिकल बना रहे थे, तो ये भी हम इसी में स्टडी करेंगे, इसीलिए प्लांट सोर्स हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बात करें दूसरा एनिमल सोर्स, तो एनिमल सोर्स में होता है कई हमारे ऐसे जानवर होते हैं या ह्यूमंस, Animals के अंदर हम ह्यूमंस वगैरह भी इंक्लूड करते हैं, तो जो भी होते हैं इनके कुछ कुछ पार्टों का यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, मेडिसिन बना सकते हैं, दवा, और वो क्या करेगी, किसी को ट्रीट करने में हेल्प करती है। तो ये हमारे एनिमल सोर्स कहलाते हैं। जैसे अगर एग्जाम्पल देखें तो जो हम मतलब पेनक्रियाज होता है Animals का, उससे हम क्या करते हैं, इंसुलिन निकाल लेते हैं। और इंसुलिन का हमको काम पता है क्या होता है कि जब भी कोई डायबिटीज़ वगैरह पेशेंट होते हैं उनको ठीक करने में हम इंसुलिन का मतलब इंसुलिन की हेल्प लेते हैं। और इंसुलिन हमारा काम ही ये करता है कि वो डायबिटीज़ को रोकता है। तो जब भी कभी डायबिटीज़ वगैरह ज़्यादा होती है तो इंसुलिन मतलब कंट्रोल करता है, ये इंसुलिन मतलब कम भी कर सकता है, ज़्यादा भी, एक चीज़ से मतलब ये कंट्रोल कर रहा है, इंसुलिन बढ़ा दो कम कर दो, इस तरह से। दूसरा हमारा अगर Animals का हम ब्लड वगैरह ले लें तो ये हमारा वैक्सीन्स बनाने में हेल्प करता है। ऐसा क्या होता है, हम जानते हैं एनिमल की जो इम्यूनिटी पावर होती है वो इंसानों की अपेक्षा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, और इसी के बेस पे हम क्या करते हैं, एनिमल के जो ब्लड वगैरह होते हैं उससे वैक्सीन बनाने में हेल्प मिलती है। बात करें एक सीप थायराइड होता है, जो सीप का थायराइड होता है उसके द्वारा क्या बनता है कि थायरोक्सिन मतलब हमारा वो बनता है ड्रग बोल सकते हैं, और वो हमारा क्या करता है, हाइपरटेंशन में हेल्प करता है। फिर बात करें कोल्ड लीवर ऑयल, यहाँ पे लीवर है तो कोल्ड लीवर ऑयल है, ये हमारा क्या है, कोल्ड फिश, यानी कि फिश से ये हमारा ड्राइव हुआ है ये वाला ऑयल है, और ये हमारा क्या करता है, विटामिन ए विटामिन डी में हेल्प करता है। सिंपल सी बात है, यहाँ फिश आ जाती है वहाँ विटामिन ए तो ऑटोमेटिक ही आ जाता है। बात करते हैं हम कुछ मैरीन सोर्स के बारे में, तीसरा हम देख रहे हैं यहाँ, तो मैरीन सोर्स से हम समझे तो मैरीन, आपने एक ना वर्ड सुना होगा मैरीन ड्राइव, मैरीन जे, तो मैरीन यहाँ भी वर्ड आया है, इसका मतलब होता है समुद्री, यानी कि वो जगह या वो प्लेस तो क्या समुद्र से रिलेटेड है।
ओशियन सी से रिलेटेड है। तो हम लोगों ने बहुत सी मूवी या हर तरफ देखा होगा, ओशियन या सीज होते हैं उसके अंदर बहुत सारी छोटी छोटी स्पीसीज होती हैं, आप लोगों ने देखी होंगी। तो उन स्पीसीज के द्वारा भी बहुत सी दवाइयाँ बनाई जाती हैं। आपने एल्गे, फंजाई, ये सारी चीज़ें हमारी इसके अंदर होती हैं, तो इनके द्वारा भी कई सी बहुत सारी हमारी दवाइयाँ बनाई जाती हैं। उसी को हम यहाँ पे बोलते हैं मैरिन सोर्स, यानी कि जो समुद्र के द्वारा जो भी हमारा ड्रग के लिए एज अ सोर्स काम कर रही हैं वो हमारी सारी चीज़ें मैरिन सोर्स के अंदर आती हैं, ठीक है। और ये हमारे यहाँ फाइव लाख प्लस लिखी है, लेकिन देखा था एक्चुअल में तो दस लाख बीस लाख से भी ज़्यादा तरह की हमारी स्पीसीज है हमारे समुद्र और ओशियन के अंदर पाई जाती हैं। अब ये काम कैसे करते हैं, अगर हम एक एग्जांपल देखें यहाँ पे, तो जैसे ये समझो कोई भी हमारा सी वीड्स है, तो सी वीड्स मैं आज यहाँ पे एक डायग्राम अटैच कर दूंगा, आपको दिख रहा होगा। तो सी वीड्स हमारा क्या करता है, आयोडीन को कंटेन करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, आयरन डेफिशिएंसी की जो भी हमारे डिसीज होंगी उसमें ये हमारा हेल्प करता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारा गोइटर हो जाता है किसी किसी को, तो उस केस में सी वीड्स का यूज़ किया जाता है। आपको शायद यहाँ पे दिख भी रहा होगा। और इसमें मतलब बहुत सी बायोलॉजिकल एक्टिविटी होती है। ये तो मैंने सिर्फ एक बताया, यहाँ पे ज़्यादा लेंदी नहीं करना है, लेकिन बात करें बहुत, जैसे हम फन, फंजाई होता है, एल्गी होता है, इन सब का हम एंटी एल्गी की तरह यूज़ कर सकते हैं, एंटी फंजाइल की तरह यूज़ कर सकते हैं, एंटी बैक्टीरियल की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप चाहें तो ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। बात करें हमारा चौथा सोर्स, यहाँ पे मिनरल सोर्स, वैसे ये हमारा चौथा था, यहाँ थोड़ा आगे पीछे हो गया, आप देख लेना। तो मिनरल सोर्स क्या होते हैं, तो मिनरल सोर्स में क्या होता है कि इसमें दोनों तरह के हमारे सोर्सेस आ जाते हैं, मेटेलिक भी और नॉन मेटेलिक भी। और ये हमारे खनिज पदार्थ होते हैं जो हमें मतलब पेड़ पौधों, सॉरी हमारे जो पत्थर वगैरह होते हैं इसमें छोटे छोटे और अंदर से ज़मीन के अंदर होते, ऐसी जगह से हमको ये मिलते हैं, खनिज पदार्थ बोलते हैं ना इनको। तो ये वाले हमारे जैसे हो सकते हैं, काओलिन हो गया, चौक हो गया, बेंटोनाइट हो गया, इनको तो शायद आप लोगों ने सुना ही होगा, बहुत जगह इनका यूज़ होता है। बाकी बोरेक्स होगा, मैनी मोर मतलब मिनरल्स होते हैं, उनके सोर्स होते हैं जिसका हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम एक आध देख लेते हैं, जैसे फेरस सल्फेट हो गया, तो इसका यूज़ करते हैं जब हमारा डेफिशिएंसी आयरन की कभी कमी हो जाती है उसमें हम इसका यूज़ करते हैं। बाकी बात करें मैग्नीशियम सल्फेट की तरह, तो ये एक लैक्सेटिव यानी कि परजेटिव की तरह काम करता है, यानी कि वही कॉन्स्टिपेशन अगर हो जाता है उस केस में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। फिर बात करें जिंक ऑक्साइड ऑइंटमेंट, तो ये एक ऑइंटमेंट है, वो क्या करता है, स्किन को प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है। जैसे किसी को घाव हो गया, बाउंड हो गया, या एक्जिमा वगैरह हो जाता है, तब हम जिंक ऑक्साइड का यूज़ करते हैं। उसके बाद बात करें गोल्ड साल्ट, तो ये हमारा होता है, ये हमारा आर्थराइटिस में हेल्प बहुत ज़्यादा हेल्प करता है गोल्ड साल्ट जो हमारे होते हैं वो। अब हम बात करते हैं अपने लास्ट सोर्स के, ये हमारे होते हैं Tissue culture. तो एक्चुअल में देखा जाए एक सोर्स नहीं है, अगर हम इसको समझें तो क्या है, तो ये हमारा क्या है, tissue culture is a growth of tissue. कोई भी हमारे यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, किसी टिश्यू और सेल्स वगैरह की ग्रोथ करते हैं आर्टिफिशियल तरीके से। जैसे एग्जाम्पल के लिए ये समझो कि मान लो ये हमारा कोई भी एक एनिमल है, ठीक है, और एनिमल के यहाँ पे लीवर था, हमने क्या किया, इस लीवर के छोटा सा एक ये हमने आर्टिफिशियल एरिया बनाया जो क्या है असेप्टिक कंडीशन में है, यानी कि यहाँ पे कोई माइक्रोब वगैरह हमारा ग्रोथ नहीं करेगा, इसमें हम जो देंगे वही होगा। हमने क्या किया, इस लीवर का छोटा सा हिस्सा तोड़ के हमने क्या किया, इसमें डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे जो छोटा सा हमारा टिश्यू आ गया लीवर के। अब लीवर को ग्रोथ करने के लिए क्या क्या चाहिए, ब्लड चाहिए, तो हमने इसमें ब्लड दे दिया। फिर यहाँ का इन्वायरमेंट चाहिए, बॉडी वाला हीट चाहिए थोड़ी सी, मतलब न्यूट्रिशन चाहिए, जो जो चाहिए हमें लीवर को वो हमने इसी वाले आर्टिफिशियल कंटेनर या किसी में भी हमने उसको अलग से दे दिया। अब जब सारी चीज़ें इसको यहाँ पे मिलने लगेंगी तो क्या करेगा, धीरे धीरे ये हमारा क्या होने लगेगा, ग्रोथ होने लगेगा और ग्रोथ हो गया हमारा इसी के अंदर पूरा का पूरा लीवर तैयार हो जाएगा। फिर इस लीवर की मदद से हम बहुत सी दवाइयाँ बना सकते हैं जो भी हमको चाहिए। बाकी इस लीवर के ऊपर जो भी हमको ड्रग का चेक करना है लीवर को ठीक करने के लिए, वो हम कर सकते हैं। तो इसी तरह हम सिर्फ लीवर नहीं बाकी के और भी जो भी हमारा कोई एनिमल हो तो उसके किसी भी पार्ट को हम यहाँ पे इस तरह से डेवलप कर सकते हैं। इसी को एनिमल सेल कल्चर कहते हैं। बात करें Plants में तो Plants में क्या होगा, मान लो कोई हमारा ये प्लांट है और प्लांट में हम क्या करेंगे, सॉरी डायग्राम, बस आप अनुमान समझ लो कुछ भी हो, तो ये हमारा एक प्लांट है। प्लांट की मान लो हमने इस वाला कोई हमारा तुलसी का पौधा, उसने हमने उसकी लीव्स ले ली तुलसी की। अब हम क्या करते हैं, बाकी अगर हमें और ग्रोथ करना हो तो हम क्या करते हैं, एंड यहाँ पे एक वो डाल देंगे, यहाँ पे हम वो तुलसी का पार्ट डालेंगे, फिर जो जो तुलसी को ग्रोथ करने के लिए वो हम सारी चीज़ें यहाँ पे दे देंगे और उसके बाद वो अगेन हमारा पूरा का पूरा डेवलप हो जाएगा। फिर हम अगेन इसका यूज़ कर सकते हैं कोई भी हमारी मेडिसिन बनाने में। तो यही तरीके तुलसी नहीं कोई भी और भी हम प्लांट ले सकते हैं, उसका हम इसमें डालेंगे, उसका यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं। बाकी और भी कोई हमारी जैसी दवाइयाँ फॉर्म हो गई साइटोकेमिस्ट्री के जरिए हमने प्लांट के द्वारा कोई केमिकल जनरेट कर लिया, वो खत्म हो रहा है, उसको भी हम यहाँ पे ग्रोथ कर सकते हैं। तो इस तरह के जो भी मतलब हम एक आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट यानी कि जो उसको ग्रोथ के लिए चाहिए वो सारी चीज़ हम उसको यहाँ पे दे देते हैं, उसके बाद वो चीज़ हमारी ग्रोथ करती है। तो इसी को जो है आर्टिफिशियल में एक मीडियम है पूरा का पूरा हमने तैयार किया है, उसमें हम इसकी ग्रोथ करा रहे हैं। तो यही हमारा यहाँ कहलाता है। सिंपल DEFINITION देखें, ये हमारी एक वैसी DEFINITION है बुक्स वगैरह वाली, वो अब यहाँ सिंपल देखें तो tissue culture is the growth of tissue और सेल, टिश्यू या सेल्स की हमारी ग्रोथ है एक आर्टिफिशियल मीडियम में, और जो हम क्या करते हैं पेरेंट ऑर्गेनिज्म से मतलब सेपरेट करते हैं, यानी कि ये हमारा एक पेरेंट था, इसमें हमने यहाँ पे ये निकाल लिया और यहाँ पे हमने इसको सारा कुछ देके इस पर हमने ग्रोथ करा दिया। ये हमारा एक आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट है। एग्जाम्पल की बात, बाकी ये हमारा यूज किसमें होता है, तो production of primary and secondary metabolites to regenerate plant, यानी कि वही मैंने बताया प्लांट का हमने यूज कर लिया, then हम प्लांट को दोबारा रीजनरेट कर रहे हैं इसी के द्वारा, तो वो हम इसमें यूज करते हैं। और ये क्या दिया गया हमारी प्राइमरी सेकेंडरी, इसको हम जो है आगे हमारे जो चैप्टर आने वाले हैं उसमें हम इसको ब्रॉडली समझने वाले पूरे पूरे चैप्टर है हमारे इसके ऊपर। और बात करें प्लांट Tissue culture, ये हमारा इसका एक एग्जाम्पल है, तो इसको भी हम क्या देखेंगे, पूरा का पूरा हमारा एक चैप्टर आ रहा है, शायद थर्ड यूनिट है, उसमें हम इसको अच्छे से समझेंगे। एग्जाम्पल्स हम कुछ देख लेते हैं जो हमारे इससे प्रिपेयर किए जाते हैं, तो जैसे हमारे ट्रोपेन हो गए, कोकेन हो गए, हमारे एल्कलॉइड्स फैमिली के ये सारी चीज़ें हैं, तो ये भी हमारे इसी के द्वारा प्रिपेयर की जाती हैं। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे हमारे source of drug के बारे में कैसे होते हैं, क्या होते हैं, और आपको वीडियो समझ आई होगी। बाकी अगर आपको फिर भी कोई भी डाउट्स होता है तो कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अब हम जल्दी जल्दी करेंगे, तब तक के लिए फ्रेंड्स thank you. और नोट्स वगैरह अगर आपको download करने हो तो website पर विजिट कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। बाकी वीडियो को Like कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे उन्हें भी इसका प्रॉफिट मिल सके। Bye bye.